आपको बता दे कि पहले बल्ले बाजी करते हुए इस मैच में लखनाओ सूपर जाइंट्स की टीम ने 20 ओवर के बाद 6 विकेट गवाते हुए 168 रन बनाए है लखनाओ की टीम ने जहां आज इस मुखाबले में कुल 168 रन बनाए तो वहीं इसमें कप्तान केल राहूल का योगदान 103 रनों का रहा आपको बता दे कि आज केल राहूल ने एक बार फिर से इस सीजन में शतक लगाते हुए अपने टीम को बिखरने से बचाया केल राहूल ने सीजन का दूसरा और अपने IPL करियर का चौथा शतक लगा दिया है आज इसी शतकी अपारी के बदौलत केल राहूल ने कई रिकॉर्ड अपने नाम कर लिये हैं तो चलिए जानते हैं केल राहूल के वो रिकॉर्ड जो आज उन्होंने इस मुखाबले में अपने नाम किये हैं सबसे पहले शतक की बात करें तो मुंबई इंडियन्स के खिलाफ IPL में सबसे ज़ादा शतक लगाने का रिकॉर्ड अब केल राहूल के नाम है केल राहूल ने मुंबई इंडियन्स के खिलाफ तीन शतक लगाए हैं अगले रिकॉर्ड के बात करें तो मुंबई इंडियन्स के खिलाफ IPL में लगातार शतक लगाने का रिकॉर्ड भी अब केल राहूल के नाम दर्ज हो गया है केल राहुल ने अपना सौबा मुकाबला खेलते हुए इस सीजन मे मुमबई इंडियांस के खिलाफ 103 रुन बनाए थे और आज फिर मुमबई इंडियांस के खिलाफ अगले ही मुकाबले में उन्होंने 103 रुन बनाए है और ऐसा करने वाले वो IPL इतिहास के पहले बल्लेबाज हैं आपको बता दे कि IPL में बतौर भारती बल्लेबाज सबसे जादा शतक लगाने के रिकॉर्ड में केल राहुल का नाम दूसर स्थान पर आ गया है केल राहुल ने अपने IPL करियर में चार शतक लगाए हैं और वो विराट कोहली से अब एक शतक पीछे हैं इसके अलावा IPL में बतौर भारती बल्लेबाज सबसे तेज चार शतक लगाने का रिकॉर्ड भी केल राहुल के नाम दर्ज हो गया है केल राहुल ने चार शतक लगाने के लिए IPL में 93 पारियां खेली हैं हाना कि केल राहुल का अब ये शतक IPL की सबसे स्लोएस्ट शतक की सूची में भी शामिल हो गया है बावजूदिस के आज केल राहुल ने शांदार बल्ले बाजी की है और अपने टीम को बिखरने से बचाया जहां उन्होंने 62 गेंदों का सामना करते हुए 103 रन लगाए जिसमें उन्होंने 12 चौके और 4 चके जड़े बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ